वेशनो संपर्दाई वेशनो संपर्दाई से समंदेत वीडियो में एक पहले बना चुका हूँ जिसमें मैंने रामानुज संपर्दाई वर रामानंद संपर्दाई के बारे में बताया था और इससे पहले वाले वीडियो में में सेव संपर्दाई के बारे में भी बता चुका हूँ सेव संपर्दाई और वेशनो संपर्दाई के रामानुज संपर्दाई और रामानन संपर्दाई का जो वीडियो है वो इस वीडियो के डिस्करिशन में दे रखा है यदि आपने वो नहीं देखा है तो उस वीडियो को देख सकते हूँ रामानुज संपर्दाई के बाद आज हम पढ़ेंगे निम्बारक संपर्दाई निम्बारक संपर्दाई क्या है और इसके अन्या नाम क्या है चलो शुरू करते हैं निम्बारक संपर्दाई है इसकी जो अन्य नाम है वो नार्द संपर्दाई, हन्स संपर्दाई, सनक संपर्दाई और राधा वलब संपर्दाई है एक एक्जाम में पुछा गया था कि हंस संपर्दाई का समंद किस संपर्दाई से हैं तो हंस संपर्दाई का जो समंद है वो निम्बारक संपर्दाई से हैं तो इसी परकार अन्य नाम भी पुछे जा सकते हैं कि नार्द संपर्दाई, हंस संपर्दाई या सनक संपर्दाई या राधा वलब संपर्दाई का समन्द किस समन्द है तो निम्बारक संपर्दाई से समन्द है और निम्बारक संपर्दाई में राधा कर्ष्ण की यूगल रूप में पूजा की जाती है दोनों को जोडे के रूप में पूजा के जाती है और जो मेला भरता है वो राधा अस्टमी को भरता है जो की भादर पद सुकल अस्टमी को लगता है निम्बारक संपर्दाई के परवत तक परसु राम जी है जिनका जनम सालेमाबाद अजमेर में वा था रूपनगर नदी के किनारे और निम्बारक संपर्दाई के जो अन्य फीट है वो अहड उध्यपूर में है निम्बारक संपर्दाई के बाद गोडिय संपर्दाई गोडिय संपर्दाई के जो अन्य नाम है वो भईय संपर्दाई आचिंतनी संपर्दाई और आधुनिक संपर्दाई है और इस संपर्दाई के इस्थापना मादवाचारे ने की थी और इसकी परमुक जो पीठ है वो वरंदावन में है वरणदामन में राधा गोविंद जी का मंदिर है और वरणदामन के जो मंदिर है राधा गोविंद जी का इनका निर्मान मिर्जा राजा मान सिंग ने किया था और वहीं राजस्तान के परमुक पीठ की बात करें तो जैपूर में इसके परमुक पीठ है गोईन्द देवजी का मंदिर है और जिसका निर्मान स्वाई जैशिंग ने करवाया था जबकि जैपूर के अंदर जो गोईन्द देवजी का मंदिर है उसका निर्मान स्वाई जैशिंग ने करवाया था गोड़ी संपरदाई की बाद अगले संपरदाई में चलते हैं जिसका नाम है वल्लब संपरदाई और वल्लब संपरदाई की जो इस्तापना है वो वल्लबाचारी ने की थी स्रीनाथ जी के मंदिर वरंदामर में इसा माना जाता है कि विजयनेकर के जो या विजयनेकर समराजी के जो कर्षन देव जी थे जो राजा हुआ करते थे उसके दर्मार में वल्लबाचारी गुरू बन कर रहे हैं और भारत में कुल उन्होंने स्वरांसी बेठकें हुई हैं इनकी लेकिन राजस्तान में पर्मुक एक ही बेठक हुई है वो है पुषकर अजमेर में वल्लबाचारी जी के एक सिश्य था सूर्दाजी और एक इसका पुतर था जिसका नाम था बिठल दाजी बिठल दाजी को अस्ट चाप कवी मंदली या आठ कवियों का संग्धन करने के लिए उनको अस्ट चाप कवी मंदली के परवतक कौन है या अस्ट चाप मंदली कवी किसне समंध्थ है तो बिठल दाजीजे समंध्थ है बिठल दाजी ने आठ कवियों की मंदली बनायी थी जिसको अस्टचाप कवियों मंदली कहते है और इस संपरदाय के जो परमुकपीड है वो वरंदावन है इस वरंदावन में भगवान शरी कर्षन की बालरूप की पुजा की जाती है बच्बन की पुजा की जाती है और दिन में आठ बार पुजा की जाती है तो अच्छा क्यूशन यहीं बन जाता है कि शरी कर्षन के बालरूप की पुजा किस संपरदाई में होती है तो वल्लब सं माना जाता है कि इस मंदिर को ओरंग जेब ने 1600 गुणंतरी स्वय में तोड़वाया था जिसमें से जो दो पंडित थे गोविन जी और दामोदर जी ये वहां से मूर्ति लेकर भागे और महराना जैशिंग के पास आए महराना जैशिंग ने नात द्वारा में जो पहले सियाडगां हुआ करता था राजसमन्द में तो नात द्वारा में वहां पर एक मंदिर बनाया और उस मंदिर में वहां पर उत दोनों पंडिनों ने वहां पर दुगवान कर्शन की बाल रूप के रूप में उजा करने लगे श्रिनाथ जी के मंदिर को इसा बोला जाता है कि यह सात दहुजा का मालिक है सात दहुजा का मालिक इसको या सात दहुजा का स्वामी इसको इसलिए कहा जाता था कि श्रिनाथ जी के देश में सात मंदिर है जो पहला मंदिर है सिरिनाथ जी का मंदिर नाथ द्वारा में है जो मुख्य मंदिर है राजसमंद जुबिकी दूसरा जो मंदिर है वो द्वारका दिस मंदिर काकरोली राजसमंद में है इसका तीसरा जो मंदिर है वो मदन मोहन मंदिर है कामा भरतपूर में गोकुल चंदर म मंदिर भरतपूर में है मतुरा दिश मंदिर कोटा में है गोकुल नात मंदिर जी का मंदिर गोकुल उतर प्रदेश में है और बालकर्सन जी का मंदर सुरत गुजरात में है साथ मंदिर होने के कारण इसको साथ दोजा का स्वामी कहा गया है इसके बाद इसकी कुछ अन्याब आते हैं जैसे इसकी जो पर्थम जो पीठ है राश्तान में पर्थम या परधान पीठ है जो श्री नात जी का मंदिर से नात द्वारा है जबकि इसकी ये मुख्य पीठ था यहां पर यहां पर मुख्य पीठ था मुख्य पीठ या परमुख्य पीठ जो की श्री नात जी का मंदिर नात द्वारा में और पर्थम पीठ इसकी मतुरा दिश मंदिर कोटा के अंदर है एक क्यूसन इसे समंदित पी आये था कि स्री कर्ष्णम स्रणम गमे किस संपरदाई का मंतर है तो वल्लब संपरदाई का मंतर है इसके अलबा 84 वेशनों की वारता और 52 वेशनों की वारता किस गरंद से समंदित है तो यह वल्लब संपरदाई से समंदित है वुलब संपर्दाय के बाद हम अग्ये बात करें लालदासी संपर्दाय की तो लालदासी संपर्दाय की जो परवतक है संत लालदास जी है जिनका जो जनम है दोली दुआ अलवर में हुआ है लालदा जी का जनम और इनकी मर्त्यू नगला जहाज भरतपूर में हुई है समाधी सेरपूर भरतपूर में देखो जनम इनका दोली दू अलवर में मर्त्यू नगला जहाज भरतपूर जबकि समाधी इनकी सेरपूर भरतपूर में है इन्होंने कोई विशेश रूप से कोई रूल या नियम नहीं दिये थे और इनके जो गुरू थे वो गदन चिस्ती थे लालदाजी मेवजात्य के मुसलमान थे और ऐसा माना जाता है कि लालदाजी संपरदाई से शिक्षा लेने के बाद सिश्य को गधा पर बिठाते थे इसका मुँ काला किया जाता था और जूतों की माला इनको पहनाई जाती थी और सरबत इनको पिलाया जाता था ये कुछ इसके रूल थे लालदाजी संपरदाई से शिक्षा लेने के बाद लेकिन एक बाद देखो यहाँ पे कि लालदाजी संपरदाई या लालदाजी मुसल्मान होते वे भी वेश्णों संपरदाई की पालना करते थे लालदाजी संपरदाई के बाद जो हम संपरदाई देखेंगे वो है गुद्दर संपरदाई इसको गुद्र क्यों कहा गया और इसके परवक तक कौन थे संथ रामदाज जी इसे गुद्र संपरदाई के परवतक थे जो कि निर्गुन भक्ती प्रमप्रासे समंदित थे इनका जो जनम था या इसके जो पर्तम प्रमुख पीठ थी वो दांतला भीलवाडा में थी गुद्र संपरदाई की और गुद्र संपरदाई इसको इसलिए कहा गया क्योंकि संथ रामदाज जी के द्वरा गुद्री ओडने के कारण यह संपरदाई गुद्र संपरदाई कहलाया सबसे इंपोर्टेंट जो संपरदाई है वो है चरणदासी संपरदाई इसके पर्वतक संत चरणदास जी है चरणदास जी निर्गुन भक्ती वर सागुन भक्ती दोनों से संपरदाई में जितने भी सादू है वो पेले रंग के वर्षता धारन करते थे और चरणदास जी की दो सिश्या भी हुई थी सहजो भाई और दयाबाई दो चरणदास जी की पर्मुक्ष शिश्या थी सहजो भाई ने मेवती भासा के अंदर दो गरंथ लिखे थे पहला गरंथ सोहलात थी जबकि दूसरा सहज परकास था एक ऐसा भी क्यूसरिया नाया था कि सोराती थी घरंत किसके द्वारा लिखा गया था तो सहेजो बाई के द्वारा लिखा गया था जब कि अगली जो सिस्शे है दया बाई उसने भी दो घरंत लिखे थे पहला दयाबोध व दूसरा विने मलिका अच्छा क्यूसन था इसमें कि विने मलिका किस के द्वारा गरंत लिखा गया था तो दयाबाई के द्वारा लिखा गया था इसके बाद कुछ नोट करने योगी बाते हैं जैसे कि मतच्य संग की मेरा किसको कहते हैं सहजोबाई और वागड की मेरा किसको कहते हैं गवरी बाई को और इसा माना जाता है कि राजस्तान के जो पर्थम महिला संस्ती वो सहजोबाई थी और चारंदाजी बारे में सा माना जाता है कि चारंदाजी ने जब दिल्ली पर एक एक आकर्मन हुआ था किसका सत्रा सो गुन्चालीसिए में नादिर सांग के दवारा जो आकर्मन हुआ था। एक बात करें तो निस्खफ सम् परदाई में संतमावजी आती हैं और शंतमावजी भी शैगुन भकटी और निर्गोण भक्ति दोनों के परवतक थे दोनों को मानने वाले थे और जिन इनका जनम में संत मावजी का जनम सांवला गाउं डुंगरपूर में हुआ था और इनको शाक्षात कर्षण जी के निश्कलंक अवतार माना जाता है कर्शन के इनको अवतार माना जाता है वागड चतर में भिलों के लिए इन्होंने लसाडिया आंदुलन चलाया था तो भिलों के लिए लसाडिया आलन चलाने वाले कौन संत थे तो संत मावजी थे और चोपडा क्या होता है संत मावजी की जो उपदेश है चोपडा गरंत में है जो चोपडा गरंत है उसमें संत मावजी के उपदेश दिये गी है और जो वागड के धनी है वागड के धनी संत मावजी को कहा जाता है और बांगड का धनी देखो वागड और बांगड दोनों मिलते जूलते हैं इसमें कन्फ्यूज होने वाली चीज़े हैं तो वागड का धनी तो संत मावजी है लेकिन जो बागड बांगड के जो धनी है वो है सक्र बाबा या नरहड की पीर अब वागड और बांगड में क्या अंतर है देखो जो वागड है उसके अंदर कौन-कौन से छेतर आते हैं जैसे सब बांगड चेतर के अंदर आते हैं जबकी डूंगरपुर, बांच्वरड ये किस में आते हैं वागड चेतर में आते हैं तो आज के लिए यतना ही और एगले वीडियो में आपको मैं जहामबो जी और जशनाद जी के बारे में वीडियो लांँगा प्राइब साथ